हाय मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम लोग पढ़ाई की बात नहीं करेंगे, लेकिन जीवन के ऐसे महत्वपूर्ण तथ्य को जानेंगे जिसको हम लोग अभी तक नज़रअंदाज करते आए हैं। आप तो अभी वीडियो आप लोग भी देखे होंगे, मैं भी देखा हूँ कि विद्वानों की समूह पहली बार बन रही। इतिहास गवाह है कि विद्वानों का समूह नहीं बनता है, लेकिन आज देखने को मिला है विद्वानों की एक समूह बन रही है और एक दूसरे को लोग सपोर्ट कर रहे हैं। तो ऐसा कोई तो मुद्दा होगा जिस पे सब लोग एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। तो वह मुद्दा है हमारी बहरी सरकार या फिर अंधी सरकार कहिए या फिर दोनों कहिए, उसको जगाने का। हमारी जो कमीशन है, एसएससी कमीशन हो या फिर रेलवे का हो, इसको जगाने का, रेलवे मिनिस्ट्री को जगाने का कि हमारा जो अभी एक मिनट रुक जाइए, फैन ऑफ कर दिया हूँ, बहुत आवाज़ कर रही है। तो इनको जगाने का एक मुद्दा उठा है, एक मुहिम जगी है और सब लोग साथ में आए। नीतू मैम हैं, अभिनव शर्मा सर हैं, गगन प्रताप सर हैं, राकेश यादव सर हैं, हमारे अनअकैडमी वाले टीचर्स ग्रुप हैं, सभी लोग एक साथ हुए हैं और इन लोग को एक साथ देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। या फिर राजा सर हैं। तो आज ये लोग आप लोग के लिए आवाज़ उठा रहे हैं और आप लोग का काम है इनको सहयोग करना। आप इनको कैसे सहयोग कीजिएगा? तो आज से एक नौ बीस से दस नौ बीस तक कम से कम दस दिन आप लोग per day SSC office, railway ministry सब जगह मेल कीजिए। मेल क्या करना है, एसएससी एग्जाम जल्दी कंडक्ट करो और रिजल्ट जल्दी दो। अभी एग्जाम लिया, अच्छा एसएससी जो है ऑनलाइन एग्जाम लेने लगी, सारा एग्जाम ऑनलाइन होने लगा। क्यों? क्योंकि रिजल्ट जल्दी देना हो, रिजल्ट जल्दी दे सके। लेकिन ये लोग कर क्या रहे हैं? आप लोग को किस चीज़ की वेतन मिल रही है?
अभी वैकेंसी आई, अगले साल एग्जाम होता है। अरे ये कौन सी बात हुई? वैकेंसी दिए, एक महीना के अंदर एग्जाम लीजिए, अगले महीना में रिजल्ट दीजिए, एक साल के अंदर ज्वाइनिंग कराइए। लेकिन नहीं, ये लोग तो अब खुद तो जॉब कर रहे हैं ना, खुद को इनको तो पैसा मिल रहा है ना, इनको क्या प्रॉब्लम है? आपकी गरीबी से इनको क्या मतलब है? रेलवे देख लीजिए, वैकेंसी कब आई थी? 2018 में, अभी तक उनको वेंडर ही नहीं मिला है। क्यों भाई, आपको वेंडर क्यों नहीं मिला? क्या आपके पास पैसे नहीं थे? जो हम लोग दिए वो पैसा कहाँ रखे आप? जो हमारे बच्चे लोग दिए वो पैसा आप कहाँ रखे? कितनी पैसा इनके पास इकट्ठा है पता है? कभी आप हिसाब देखें? इकाई दहाई सैकड़ा हजार, दस हजार लाख, दस लाख करोड़, इतने लोग फॉर्म भरे हैं और सबसे पाँच सौ रुपये लिए गए हैं। एवरेज मान लेते हैं तीन सौ रुपये एवरेज। ये केवल केवल और केवल बात कर रहे हैं एनटीपीसी का। ग्रुप डी तो छोड़ दीजिए, ग्रुप डी का जो फॉर्म भरा है वो तो छोड़ ही दीजिए, एनटीपीसी की बात कर रहे हैं हम। इतना फॉर्म भराया है पर, पर बच्चा से एवरेज हम तीन सौ रुपये लेते हैं। कितने हुए? पच्चीस तिहाई पचहत्तर पर दो दो चार दो छः दो आठ आठ शून्य, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, दस हजार लाख, दस लाख करोड़, दस करोड़ अरब। आपके पास सात अरब रुपए हैं और आपको वेंडर नहीं मिल रहा है। हम लोग को दे दो ये पैसे, हम लोग वेंडर खुद तय कर लेंगे। औकात नहीं है एग्जाम लेने की तो फिर पैसा क्यों लिया तुमने? चुनाव कराने के लिए, अपना प्रचार करने के लिए, मीडिया खरीदने के लिए कि आपके पक्ष में बोले? ये जो सरकार है हमारी अभी वर्तमान में, कि ये इस ऐसे जगह की घाव है जो हो तो सबको रखा है लेकिन कोई दिखा नहीं सकता है, क्योंकि जगह ही ऐसा है जो कोई दिखा नहीं सकता है। लेकिन घाव सबको भेल है, फट सबकी रही है लेकिन आवाज़ कोई नहीं उठाता है। जब 2014 में जब मोदी सरकार आई थी, हम भी बहुत तारीफ करते थे, चलिए मोदी जी आए हैं तो कुछ तो नया करेंगे, मोदी जी आए हैं तो कुछ तो नया करेंगे, घुघनी नया करेंगे। इनके पास कोई मुद्दा ही नहीं है।
फलाना चीज़ लाके, चिलाना चीज़ लाके, आज नोट बदल के कुछ भी फायदा हुआ है? नोटबंदी में किसी भी अमीर को परेशानी हुई है? वो तो अपना पैसा चेंज कर लिए। लेकिन एक गरीब रिक्शा वाला सोचिए जिसके पास हजार रुपए थे, वह दिन भर लाइन में, बैंक में लाइन में लगता था। परेशान कौन हुआ है? हमेशा नीचे तबके के लोग, हम लोग, आप लोग। अमीर लोग का तो घर से पैसा बैंक मैनेजर ले जाता था। क्या हम लोग नहीं जानते? हम लोग बेवकूफ़ हैं, हम लोग को जानकारी नहीं है कि क्या हो रही है। बात कर रहे हैं बिहार सरकार की बीएसएससी की एग्जाम जो है वह वैकेंसी आई थी 2014 में, पीटी हुआ 2017 में हुआ, कैंसिल हुआ, फिर 18 में हुआ, 18 में हुआ तो रिजल्ट आया 2020 में। अभी तक इसका मेंस नहीं हुआ है, इंटर लेवल, अभी इसके मेन का पेपर नहीं हुआ है। हमारी बिहार सरकार जो है वो तो निकम्मी समझिए, किसी काम का नहीं। कहा जाता है ना देहात में एक कहावत है, किसका वो जो नीपे लाइक न पोते लाइक, सुगरा गुना नीपे लाइक न पोते लाइक, वही हमारे नीतीश सरकार है, किसी काम के नहीं। इनको परी रहती है कैसे सब लोग एक जगह जमा हो गए, विरोध क्यों कर रहे हैं? अरे एक बेवकूफ़, ये तो देखो कि बेरोजगारी आपके यहाँ कितनी बढ़ रही है। इनको जब चुनाव आया है, अभी 2020 में चुनाव आया है, तो इनको दिखा है कि नहीं, अरे हमारे शिक्षकगण लोग का वेतन कम है। अरे तब से कहाँ सोए हुए थे? इन लोग को जगाने का वक्त आ गया मेरे प्यारे दोस्तों। और बहुत खुशी हो रही है कि सभी विद्वान लोग जो हमारे टीचर के ग्रुप हैं, सब लोग एक साथ हो रहे हैं। ऐसा करो ना, बीएसएससी का एग्जाम वैकेंसी आई 2014 में, एग्जाम हुआ 2017 में। ऐसा करो, बिहार सरकार की जो इलेक्शन होने वाली है 2020 में होगी, 2022 में रिजल्ट देना उसका, कौन जीता कौन हारा। फिर सरकार जो हमारे सब मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। राज्यपाल जी शपथ दिलाएंगे उनको 2025 में।
तब इन लोग को पता होगा कि क्या चीज़ होती है वैकेंसी और किस तरह से बच्चे इंतज़ार करते करते थक जाते हैं। ऐसे ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कमाने चले गए, पढ़ाई छोड़ के कमाने चले गए, उनका ये लोग तो भविष्य खराब कर दिए। अभी 2010 का बीएसएससी सीजीएल, बीएसएससी सीजीएल जो होता है, सचिवालय सहायक का एग्जाम जो ले रही है सरकार, उसका इस बार 2020 में क्लियर हुआ है 223 लड़का का। 223 लड़का का 2020 में क्लियर हुआ कि नहीं, इन लोग को ज्वाइन कराना है। फिर ठीक है, ज्वाइन करा, 10 साल का वेतन जोड़ के दो इसको, है इतनी औकात? अरे बिहार सरकार की तो कोई औकात ही नहीं है, इसको तो कुत्ता बिलाई समझिए। मास्टर को देने के लिए पैसा नहीं है इसके पास। छः छः महीना पर एक टीचर को वेतन मिलता है। पूछिए जाके उन लोगों से कि छः महीना कैसे गुजारते हैं, क्या बतलाएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, रिक्वेस्ट है, आग्रह है, अनुरोध है, विनती है, निवेदन है, प्रार्थना है आप लोगों से कि सब लोग मेल कीजिए और इतनी बार मेल कीजिए। क्या बोले? मेल, ईमेल आईडी चाहिए। अरे खोजने के लिए तो भगवान को खोज लेता है तुम लोग गूगल पे, ईमेल आईडी नहीं मिलेगा, वहां से खोजिए। रेलवे ऑफिस का, एसएससी का, सबका, बिहार सरकार के जो बिहार सरकार का जो मेन ऑफिस है वहां का, राज्यपाल को कीजिए। और इतने लोग कीजिए मेल कि उनको सुनना पड़े, हमारी मजबूरी उनको दिखे। और सब लोग आइए, इस मुहिम में शामिल होइए, एकजुट होइए, तब एक ताकत बनेंगे हम लोग। बचपन में हम लोग एक कहानी पढ़े थे कि लकड़ी जब अलग-अलग था तो बूढ़े पिता बोले सारे बच्चों को कि तोड़ो, तो सारा तोड़ दिया। उसको अब बोले कि एक साथ कर दो, अब तोड़ के बताओ, कोई कोई नहीं तोड़ पाया था। आज वही एक साथ होना है, अलग-अलग लकड़ी नहीं बनना है हम लोग, एक साथ होइए। आज से, अभी से आप लोग मेल कीजिए, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार, भारत माता की जय, जय हिंद।